तो दोस्तों आज 8 फरवरी 2023 मार्केट के अंदर आज बहुत ही शानदार रिकवरी हमें देखने को मिला, जहां पे NIFTY 50 क्लोजिंग दिया 17,871 पॉइंट पे लगभग 0.85% तेजी के साथ। आज अगर हम बात करें सेक्टरल वाइज तो ऑलमोस्ट सारे सेक्टर दोस्तों कहीं ना कहीं पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया, बट मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आज बैंकिंग सेक्टर में थोड़ा और तेजी होता तो कहीं ना कहीं NIFTY 50 लगभग एक परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दे सकता था, क्योंकि आफ्टर ऑल NIFTY 50 में सबसे ज़्यादा वेटेज है बैंक NIFTY का ही। तो बैंक NIFTY में आज हमें बहुत ज़्यादा कोई मोमेंटम देखने को नहीं मिला, फिर भी पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया। ऑटो सेक्टर भी पॉजिटिव में क्लोजिंग था, एनबीएफसी के अंदर भी लगभग आधे परसेंट के आसपास तेजी देखने को मिला। आईटी सेक्टर आज काफ़ी अच्छा मोमेंटम क्रिएट किया मार्केट में, ऑलमोस्ट डेढ़ परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। उसके साथ साथ मेटल सेक्टर भी आज काफ़ी सपोर्ट किया, ऑलमोस्ट साढ़े तीन परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। तो दोस्तों आज ओवरऑल बात करें मार्केट का जो ट्रेंड था काफ़ी पॉजिटिव था शुरू से लेके क्लोजिंग तक। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसा न्यूज़ है, कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स है जो कि कल मार्केट को ट्रिगर कर सकता है। तो चलिए एक एक करके कवर करते हैं। उसके साथ साथ कल मार्केट किस तरफ जा सकता है, क्या फिर से कल करेक्शन होगा, गिरावट होने का एक थोड़ा यहाँ पे बोल सकते हो चांस है, उसके ऊपर भी हम बातचीत करेंगे एंड पे। तो आज की डेट पे दोस्तों सबसे पहले बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट, हाँ ये न्यूज़ थोड़ा पुराना हो चुका है, सुबह का न्यूज़ है, बट हाँ इस चैनल पे मैं कवर नहीं किया तो थोड़ा सा आप देख लीजिए। जैसे कि लास्ट तीन दिन से मीटिंग चल रहा था आरबीआई का एमपीसी मतलब मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, उस मीटिंग का आउटकम आज ड्यूरिंग मार्केट पे आउट हुआ, जो कि most of the brokerage company और एनालिस्ट का एक्सपेक्टेशन था कि लगभग 25 बीपीएस तक यहाँ पे रेपो रेट हाइक हो सकते हैं इस बार। सेम टू सेम वही हुआ, 25 बीपीएस तक रेपो रेट हाइक हुआ। नेक्स्ट दोस्तों इसी मीटिंग के आउटकम जब यहाँ पे दे रहा था इंडिया का जो सेंट्रल बैंक आरबीआई का जो गवर्नर है मिस्टर शक्तिकांत दास जी, उनको यहाँ पे जो पूछा गया कि हिंडनबर्ग के ऊपर जो कंट्रोवर्सी चल रहा है, मतलब adani hindenburg के बीच में, तो यहाँ पे जो इंडियन बैंकिंग सेक्टर कितना इफेक्ट हो सकता है, तो उन्होंने इसके ऊपर जो स्टेटमेंट दिया वो काफ़ी ठीक ठाक है, मुझे तो काफ़ी ठीक ठाक और पसंद आया। यहाँ पे आप थोड़ा देख लीजिए, the strength and size resilience the Indian banking system now are much stronger and larger to be effective by a case like this. तो उन्होंने क्लियर कर यहाँ पे मेंशन किया कि अगर ये सच हो भी जाता, मतलब एकदम सरल भाषा में आपको बोल रहा हूँ कि अगर ये सच हो भी जाता तो इसका भी कोई बहुत बड़ा इंपैक्ट हमें देखने को नहीं मिला। अब देखिए इसका फुल प्रूफ एग्जांपल कुछ दिन पहले ही हमें मिल गया, क्योंकि जब आरबीआई के थ्रू यहाँ पे जो अलग अलग बैंक के अंदर जो लोन लोन बुक का एक्सपोजर था वो स्टेटमेंट देने के लिए बोला, तो हमने देखा ज़्यादातर बैंक का जो अदानी ग्रुप के ऊपर लोन का जो एक्सपोजर था वो लगभग बोल सकते हैं कि आधा परसेंट से भी कम था। तो जिस वजह से अगर ये सच भी हो जाता है कि चलो ठीक है अदानी ग्रुप सच में फ्रॉड है, तो उसका कोई बहुत बड़ा इंपैक्ट हमें इंडियन बैंकिंग सिस्टम में देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो जिस वजह से ज़्यादा डरने की यहाँ पे जरूरत नहीं है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है दोस्तों, टोटल एनर्जीज ये बेसिकली एक फ्रांस बेस्ड कंपनी है जो कि अदानी ग्रुप के ऊपर काफ़ी भारी भरकम इन्वेस्ट किया था काफ़ी पहले, तो उनके तरफ से यहाँ पे स्टेटमेंट दिया है आज की डेट पे, क्या बोला तो देख लीजिए। Total Energies AC said 3.1 billion investment in the gas and renewable unit Indian conglomerate, मतलब अदानी ग्रुप के अंदर इन्वेस्ट किया था, आर हेल्थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मतलब इन्होंने इन्वेस्ट करके कोई गलती नहीं की। उसके साथ साथ ये भी कहा, ऐड किया कि देखिए hydrogen partnership is on hold for the moment. तो हाइड्रोजन पार्टनरशिप के ऊपर जो इन दोनों कंपनी के बीच पार्टनरशिप हुआ था वो अभी होल्ड में रखा, ठीक है। तो ये भी काफ़ी पॉजिटिव अपडेट है अदानी ग्रुप के ऊपर। उसके साथ साथ और एक अपडेट है, तो थोड़ा सा यहाँ पे आप देख लीजिए, जैसे कि लास्ट डे मैं आपको दिखाया था एक और इकोनॉमिस्ट ने जो कि यहाँ पे एक वैल्यूएशन निकाला गया था उनके स्टडी के अकॉर्डिंग कि अदानी एंटरप्राइज का वैल्यूएशन क्या हो सकता है। तो आज की डेट पे हमने देखा और एक इकोनॉमिस्ट जिनका नाम है बसंत माहेश्वरी जी, उन्होंने भी अपना स्टडी किया है, इसके ऊपर एनालाइज किया है और अपना जो स्टडी के अकॉर्डिंग जो बोला है यहाँ पे स्टेटमेंट में कि अदानी एंटरप्राइज का जो फेयर वैल्यू होना चाहिए लगभग नौ सौ पैंतालीस रुपये। आज तो फिलहाल इसके डबल हो चुका है, मत शेयर के अंदर काफ़ी अच्छा तेज़ी भी देखने को मिला, शेयर सीधे सीधा दो हज़ार के ऊपर जाके क्लोजिंग दिया। नेक्स्ट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट जो कि ऑलरेडी मैं कवर कर चुका हूँ, फिर भी यहाँ पे आप थोड़ा सा देख लीजिए। अदानी पोर्ट जो है यहाँ पे गोल्डमैन सैक्स ने कवर किया और उन्होंने जो टारगेट प्राइस दिया दोस्तों काफ़ी हाई लेवल पे। आज तो फिलहाल हमने देख भी लिया कि जो अदानी पोर्ट का शेयर है लगभग छः सौ रुपये के ऊपर जाके क्लोजिंग दिया और उनके अकॉर्डिंग जो इसका फेयर वैल्यू होना चाहिए, मतलब गोल्डमैन सैक्स की स्टडी के अकॉर्डिंग, और यहाँ पे बाइंग का रिकमेंडेशन दिया, साथ साथ टारगेट प्राइस दिया आठ सौ चालीस रुपये का, जो कि इसके पहले भी मैं आपको बोला था कि देखिए अदानी ग्रुप के ऊपर बात करें ज़्यादातर कंपनी का जो वैल्यूएशन है वो बहुत ज़्यादा हाई है, ये बात तो एकदम हंड्रेड परसेंट सही है। इंटरप्राइज को उठा लीजिए, ट्रांसमिशन को उठा लीजिए, ग्रीन को उठा लीजिए, ठीक है। बट अदानी पोर्ट एक लौती शेयर मुझे पहले से ही लगता था और आपको मैं शेयर भी किया था कि इसका वैल्यूएशन काफ़ी ठीक ठाक है, काफ़ी डिसेंट है। बट आज की डेट पे जो सारे कॉन्ट्रोवर्सी चल रहा है मार्केट के ऊपर, इसके बाद मैं आपको बोलूँगा कि देखिए अभी थोड़ा सा इग्नोर कीजिए अदानी ग्रुप के शेयर के अंदर, लालच में आके गलती से एक भी पैसा इन्वेस्ट मत करना, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों चलिए थोड़ा सा ग्लोबल मार्केट का अपडेट हम देख लेते हैं, उसके बाद हम थोड़ा सा टेक्निकल एनालिसिस पे चलेंगे। तो फिलहाल अगर हम बात करें, टाइम हुआ है यूएस के अंदर ग्यारह बज के बयालीस मिनट, जैसे कि आप देख सकते हो डाउ जोन्स के अंदर लगभग आधे परसेंट से ज़्यादा zero point six seven percent गिरावट चल रहा है। नैसडेक की बात करें, यहाँ पे गिरावट थोड़ा ज़्यादा है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो नैसडेक के अंदर लगभग 1.68% की गिरावट के साथ अभी ट्रेड करा है। तो देखिए आज अगर क्लोजिंग गिरावट में दिया तो उस केस में हो सकता है कि कल फिर से इंडियन आईटी सेक्टर के अंदर आपको एक गिरावट होने का चांस है। तो कल इंडियन मार्केट के अंदर भी एक हल्का फुल्का करेक्शन या कमजोरी होने का चांस है। अभी अगर हम बात करें यूरोपियन इंडेक्स तो फिलहाल पॉजिटिव में देखने को मिला। डैक्स की बात करें, एफ टी सी हंड्रेड की बात करें, C S C sorry Euro Stoxx fifty की बात करें, F T S C M I B की बात करें, आई बी एक्स थर्टी फाइव की बात करें, सिर्फ और सिर्फ सी एफ सी फोर्टी को छोड़ के बाकी सारे इंडेक्स पॉजिटिव में चल रहा है। बट nifty जो फ्यूचर है वो थोड़ा सा नीचे आ चुका है। यहाँ पे आप थोड़ा सा देख लीजिए, nifty फिफ्टी अभी फिलहाल ट्रेड कर रहा है सत्रह, मतलब आज की डेट पे जहाँ पे क्लोजिंग दिया सत्रह हज़ार आठ सौ इकहत्तर पॉइंट पे, और अभी की बात करें nifty का फ्यूचर ट्रेड कर रहा है उससे थोड़ा सा नीचे सत्रह हज़ार आठ सौ उनतालीस पॉइंट पे, ठीक है। और अभी डॉलर इंडेक्स की बात करें, यहाँ पे कोई बहुत बड़ा तेज़ी गिरावट देखने को नहीं मिला। और कमोडिटी मार्केट की बात करें तो यहाँ पे हल्का फुल्का तेज़ी है ब्रेंट क्रूड क्रूड ऑयल के ऊपर। और करेंसी मार्केट की बात करें तो यहाँ पे अच्छी बात यह है कि इंडियन करेंसी का वैल्यूएशन जो लगातार दो तीन दिन में काफ़ी ज़्यादा गिर चुका था वो कहीं ना कहीं यहाँ पे रिकवर किया है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं। अब चलिए थोड़ा सा यहाँ पे डोमेस्टिक मार्केट के ऊपर चलते हैं, उसके बाद हम डिटेल में बात करेंगे कि कल मार्केट किस तरफ जा सकता है। तो यहाँ पे आज डोमेस्टिक मार्केट में कारोबार काफ़ी अच्छी देखने को मिला।
जैसे कि एफ द्वारा जो एकदम ह्यूज सेलिंग हुआ था लास्ट कुछ हफ्तों से, ठीक है, स्पेशली ADANI कंट्रोवर्सी के बाद, तो कहीं ना कहीं दोस्तों वो कहीं ना कहीं आज के डेट में ब्रेक लगता हुआ नजर आया। टोटल जो बाइंग किया आज एफ ने इंडियन मार्केट के ऊपर सात हज़ार छः सौ सत्रह करोड़ का शेयर, उसके अगेंस्ट में सेल किया आठ हज़ार तीन सौ चौवन करोड़ का शेयर। टोटल नेट वैल्यू जो आज सेल किया है एफ आई द्वारा सात सौ छत्तीस करोड़ का शेयर, उसके अगेंस्ट में जाके मतलब उसको काउंटर करते हुए जो कि डी I S ने इंडियन मार्केट में आज परचेस किया टोटल छः हज़ार एक सौ चौवन करोड़ का शेयर और सेल किया पाँच हज़ार दो सौ बारह करोड़ का शेयर। और जो टोटल नेट वैल्यू आज जो परचेस किया डी I S ने नौ सौ इकतालीस करोड़ का शेयर, यानी ओवरऑल अगर हम बात करें दोस्तों आज डी I S ने काफ़ी ज़्यादा परचेस किया। उसके साथ साथ और एक अपडेट मैं आपको दे देता हूँ, आपको याद होगा कुछ दिन पहले मैं आपको अपडेट दिया भी था कि ADANI पोर्ट को जो कि एम डब्ल्यू पी एल का परसेंटेज जो है market wide position limit percentage लगभग यहाँ पे नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट के ऊपर पहुँच जाने के कारण उसको बैन कर दिया था एफ एन ओ सेगमेंट पे। आज की डेट पे देखिए वहाँ पे तो मतलब अनबैन कर दिया ADANI पोर्ट को, बट अंबुजा सीमेंट ये भी एक ADANI ग्रुप की कंपनी है, इसका देखिए प्रीवियस डे जो कि एम डब्ल्यू पी एल का परसेंटेज लगभग एक सौ दो के ऊपर पहुंच गया था। अभी की बात करें आज ट्रेडिंग सेशन कंप्लीट होने के बाद स्टिल नाइन्टी सिक्स के आसपास है, जिस वजह से इसको फिर से बैन कर दिया। अब देखिए इससे कोई बहुत बड़ा नुकसान तो नहीं होगा, फिलहाल आप इसके अंदर मतलब अंबुजा सीमेंट के अंदर फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेडिंग नहीं कर सकते, इतना ही आपको नुकसान होगा। बाकी बात करें जब इसका एम डब्ल्यू पी एल का परसेंटेज एट्टी परसेंट के नीचे आ जाएगा तब इसको फिर से अनबैन कर दिया जाएगा। अब बात करेंगे दोस्तों कल मार्केट किस तरफ जा सकता है, तो यहाँ पे एक दो कंडीशन मैं आपको सामने रखूंगा। सबसे पहला कंडीशन, आज यूएस मार्केट का क्लोजिंग बहुत कुछ मैटर करेगा। तो आज रात में अगर नेगेटिव में गया तो उस केस में देखिए कल सुबह सुबह जैसे कि हर वीडियो में मैं आपको बोलता हूँ, लास्ट डे भी बोला था, डाउ जोन्स का जो फ्यूचर है उसको ट्रैक करना मत भूलना। गूगल पे सर्च करना Dow Jones future live update ऐसा कुछ लिख के आराम से बहुत सारे वेबसाइट आ जाएगा। कहीं पे भी डाउ जोन्स का जो फ्यूचर है उसको ट्रैक कर लेना इंडियन मार्केट ओपन होने से पहले, ठीक है। मतलब इंडियन मार्केट जनरली ओपन होता है प्री मार्केट नौ बजे, उसके बाद नॉर्मल मार्केट नौ पंद्रह। तो आप एक बार पौने नौ या नौ बजे के आसपास चेक कर लेना। अगर डाउ जोन्स का फ्यूचर कल सुबह सुबह नेगेटिव में है तो इंडियन मार्केट में हल्का कमजोरी होने का चांस है। अगर पॉजिटिव में गया तो उस केस में ऑब्वियसली पॉजिटिव में रहने का मोस्ट ऑफ द चांस है। NIFTY फिफ्टी की बात करें, लोअर साइड में अगर कल करेक्शन होता है तो सबसे पहला स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन रहेगा सत्रह हज़ार सात सौ पचास का लेवल। ऊपर की तरफ बात करें अगर मार्केट मूव किया तो कहीं ना कहीं दोस्तों अठारह हज़ार का लेवल, इस लेवल के आसपास एटलीस्ट पहुंचने की कल पूरा पूरा कोशिश करना, मतलब यहाँ पे मार्केट करेगा। तो ये दो इंपॉर्टेंट लेवल्स है, अगर नीचे की तरफ गिरता है या तो ऊपर की तरफ मूव करता है। बट कोई भी सिचुएशन पे मैं आपको बोलूँगा कि गलती से भी हड़बड़ करके सेल करना मत, यहाँ पे शेयर वगैरह सेल मत करना। बाकी अगर आपको इन्वेस्ट करना है हमेशा top quality market leader share में इन्वेस्ट करना, ताकि आपका पैसा सेफ रहे और आपको अच्छा खासा वेल्थ भी क्रिएट करके दे। तो एक महीने पहले भी हमने देखा था जब मार्केट गिरा तो उस टाइम तो बहुत गिर गया था, फिलहाल इतना ज़्यादा गिरने की कोई उम्मीद नहीं है क्योंकि शेयर अभी धीरे धीरे रिकवर कर रहा है। हर एक NIFTY फिफ्टी का शेयर, उसके साथ साथ मार्केट भी अभी धीरे धीरे रिकवर की मोड पे है। तो अगर नीचे गिरता भी है तो सत्रह हज़ार सात सौ पचास तक मैक्स मैक्स मुझे लगता है कि गिर सकता है, इतना नीचे भी होने का चांस काफ़ी कम है। अब देखना ही है कि कल मार्केट किस तरफ रहेगा। एनीवे जो कुछ भी अपडेट आएगा मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा। इस वीडियो के वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा।